हाई फ्रेंज आज मैं एक एंटासूट कैपसूल का रिव्यू करने जा रहा हूँ पेट में बनने वाली गैस, बधजमी और एसेडिटी को दूर करने के लिए इस मैडिसिन को लेनी की एडवाइस की जाती है L.A.N. 30 कैपसूल ब्रांड नेम से यह मार्केट में उपलब्ध होता है इंटास फार्मसेटिकल्स लिमिटेड के दोरह इसका प्रोड़क्शन किया जाता है कीमत की अगर बात करें तो 10 कैपसूल के एकिश्टिप मार्केट में 107 रुपीज का उपलब्ध होता है अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले सारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आ जाएं और आप मेरा कोई भी वीडियो को मिश्ट ना करें अगर आपने इस प्रोड़क्ट को इस्तेमाल किया है तो आपके क्या-क्या एक्सपिरियंसेस रहे हैं कमेंट सेक्षन पर लिखकर मुझे जरूर बताएं आए फ्रेंड्स वीडियो सुरू करते हैं सबसे पहले देखते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में तो फ्रेंड्स इस कैपसूल में लेंसोपराजोल 30 मिली ग्राम के मातरा में उपलब्द होता है आए फ्रेंड्स आप देखते हैं इस प्रोड़क्ट के कुछ बैकलपिक ब्रांड्स के बारे में तो फ्रेंड्स लेंसर 30 मिली ग्राम कैपसूल जिसे डिवाइन लाइफ केर प्राइवेट लिमिटेड के दौरा बनाया जाता है। इस मार्केट में मिलने वाले सेम कंपोजिशन के साथ उपलाप दिये कुछ ऐसे डिफरेंट ब्रांड्स है जो आप इस मेडिसिन के न मिलने की स्थिती पर पर्चेस कर सकते हैं। आपको एफेक्ट सेम मिलेगा क्योंकि इनके अंदर का साल्ट या मॉलिक्यूल सेम होता है। अब देखते हैं इस मेडिसिन के कुछ प्रमुक इस्तिमाल के बारे में तो जैसा पहले ही मैंने आपको बताया है यह एक एंटासिट कैपसूल है और आपके पेट में बनने वाली एसीडिटी को कंट्रोल करता है। इस मेडिसिन का उप्योग गेस्ट्रो इसोफेजियल रि साइड इफेक्ट के बारे में तो फ्रेंड्स जैसा की एंटासिट मेडिसिन के साथ साइड इफेक्ट होते हैं नौजिया का होना वोमिटिंग का होना डायरिया का होना फ्लेट लेंस का होना हैडेक होना यह सारे साइड इफेक्ट इसमें भी देखे जाते हैं आप देखते चवाना कुछलना या पीशना नहीं चाहिए इस मेडिसिन को इंपटी इस्तमक यानि खाली पेट लेने की एडवाइस की जाती है अब देखते हैं फ्रेंड्स यह मेडिसिन काम कैसे करती है तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ यह प्रोटान पंप इन्हीबिटर मेडिसिन है कहलाती है और पीट में बनने वाले एसिट की मातरा को कम करती है जिसके कारण एसिट से होने वाली जो अपचंच होती है और सीने की जलन या पेट के जलन होती है इस प्रकार के लक्षरों से आप को रहत मिलती है इस medicine को लेने का जो regimen होता है वह generally खाना खाने से एक घंटा पहले होता है इसके पहले भी आप ले सकते हैं इंपटी श्टमक में अगर आवसकता पड़ती है तो इसे दिन में दो बार लेने की advice दी जाती है acidity रोकने के लिए आपको कुछ specific point पर ध्यान देना चाहिए जैसे carbonated जो drinks होते हैं soft drinks होते हैं cold drinks होते हैं उन्हें लेने से आपको बचना चाहिए खटी चीजों को लेने से बचना चाहिए तलब भुना खाना से बचना चाहिए caffeine युक्त जो पदार्थ होते हैं जैसे चा या काफी इत्यादी के सेवन से बचना चाहिए आपको निकोटिन युक्त पदारत जैसे धुमरपान से बचना चाहिए बेड़ी सिग्रेट के इस्तिमाल नहीं करना चाहिए सराब या एलकोहल का इस्तिमाल प्रतिवंदित करना चाहिए अधिक रात तक जागना या सोने से जस्ट पहले खाना खाना ऐसी कंडिसन से भी आपको बचना चाहिए अगर आपको मेडिसिन लेने के पस्चात बहुत लंबे समय तक दस्त बना रहता है पेट में दर्द होता है या बुखार बना रहता है तो आपको अपने चिकिश्चक को इस बारे में सूचित करना चाहिए और मेडिसिन लेना बंद करना चाहिए मेडिसिन को लगतार 15-20 दिन तक लेने के पस्चायत भी अगर आपको अपने लक्षड़ों में किसी भी प्रकार की राहत महसूस नहीं हो रही है तो आपको ध्यान देने की जरूरत है और अपने चिकिस्चक से इस बारे में आपको परमर्स अवस्य करना चाहिए इस मेडिसिन को लंबे समय तक लेने से आपकी हड़ियां कमजोर हो सकती है और उनसे कैलसियम की डिफॉर्मिटी हो सकती है कैलसियम डेफिसेंसी हो सकती है इसलिए बहतर होगा कि जब आप इस मेडिसिन का इस्तमाल कर रहे हो fucking लंबे समय तक तो मैडिसियम या कैलसियम जैसे सप्लीमेंट आपको साथ में लेना चाहिए डक्टर से उचित परमर्स करना चाहिए अगर आपक इस मेडिसिन को लंबे समय तक लेना पड़े इस मेडिसिन को लेने के पस्चात अगर आपको कुछ प्रकार के कॉम्प्लिकेशन्स देखने में आ रहे हैं जैसे पेसाप के मातरा का घट जाना, सूजन का बढ़ जाना, फ्लूड रिटेंसन का बढ़ना, कमर में दर्द रहना, नौजिया का होना, ठकान का होना, फीवर का होना अगर ये लक्षन आपको बार-बार बन रहे हैं रेपीट कर रहे हैं तो आपको इस बारे में भी डाक्टर से परमर्स अवस्थ करना चाहिए अगर अगर आप मेडिसिन के कोई डोज भूल गए हैं तो जितना जल्दी हो सके आपको मेडिसिन के डोज को ले लेना चाहिए परन्तु अगर नेक्ट डोज का समय हो गया हो तो पिछली डोज को स्किप कर देना चाहिए मेडिसिन को डबल कभी भी नहीं करना चाहिए इसके प्रापर रेजिमेंज से ही मेडिसिन को इस्तमाल करना चाहिए मेडिसिन को लेने के दौरान आपको एलकोहल के सेवन से बिसेश रूप से बचना चाहिए क्योंकि आप किसी भी प्रकार के complications में पढ़ सकते हैं गर्भवस्ता में अगर आप हैं या pregnancy की planning कर रहे हैं या इस्तन पान के period से गुजर रहे हैं तो बेहतर होगा कि आप अपने डाक्टर से उचित परामर्स करें इसके पस्चाथी medicine का सेवन करें अगर आप driving कर रहे हैं तो आपको सजकता के साथ driving करना चाहिए क्योंकि medicine लेने के दौरान ऐसा देखा गया है कभी-कभी आपके द्रश्टी में प्रभावित होता है जो इसकी देखने के छमता होती है आँखो कि उसमें कुछ प्रकार के प्रभाव आते हैं जैसे side effect भी देखने को मिलते हैं इसलिए बहतर होगा कि आप जब इस medicine का सेवन करें तो driving करने से बचें kidney रोग या liver रोग से जुड़ी किसी समस्या का अगर आप सामना कर रहे हैं तो बहतर होगा कि अपने डाक्टर से उज़े परामर्स करने के पसचाथ medicine को आपको सेवन करना चाहिए इस medicine को अगर किसी bad ridden percent को दे रहे हैं या ICU में पिसी percent को दे रहे हैं तो इस capsule को open करके इसके जो छोटे छोटे दाने होते हैं granules होते हैं उन्हें एक सिरिंज में रखना चाहिए सिरिंज में किसी प्रकार का fruit juice रखना चाहिए और इसकी जो ट्यूब को नेजोगेस्टिक ट्यूब यानि राइल्स ट्यूब से जोड़ कर आपको insert करना चाहिए और सीधे पेट में इस medicine को देना चाहिए एक बार दिया जाने के बार ट्यूब को साफ करने के लिए कुछ अधिक मातरा में juices को मिलाकर flush करने से यह ट्यूब पूरी तरह से साफ हो जाती है फ्रेंड्स अगर आपको medicine का indication डाक्टर के द्वारा सज़ेस्ट किया जाता है दिन में दो बार लेने के लिए तो आपको सुबह है और साम को खाली पेट में medicine को लेना चाहिए medicine को लेने के लिए वैसे indication जैसे मैंने पहले आपको बताया है इसको crust नहीं करना चाहिए powder या इसके granules को निकाल कर अलग से सेवर नहीं करना चाहिए भोजन करने से पहले कम से कम एक घंटे पहले आपको इस medicine को लेना चाहिए इस medicine को लेने के दौरान ऐसी कोई भी चीजों का सेवर नहीं करना चाहिए जो आपके स्थिती को बिगाड सकते हैं fried या spicy food जो होते हैं especially butter हो गया तेल, juice, coca-cola, चाय, जैसे coffee नेटे ड्रिंक बगरे रहते हैं lemon water या orange juices बगरे या सराब के सेवर से आपको बचना चाहिए ताकि किसी प्रकार के complication के सामना आपको ना करना पड़े इस medicine का जो इस्तमाल होता है वह बच्चों के लिए gastro जो erasio gastritis होती है उसके management के लिए किया जाता है इसकी जो activity होती है यह सभी उम्र में generally देखने को मिलती है तो friends यह था छोटा से review medicine के उपर मैं उमीद करता हूँ friends यह वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लिज वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें अपने लबबन तक वीडियो को सेयर करना बिल्कुल भी न भूलें एक बात और नोट रखें friends की किसी भी स्थिते में सिर्फ वीडियो के आधार पर medicine का सेवन ना करें यह आपके लिए हानिकाराख हो सकता है आप अपने चैकिस्चक के उजित परामार्स के पस्चाति मेडिसिन का सेवन करें इस वीडियो में बस इतना ही किसी अन्य अच्छे कंटेंट के साथ आप से फिर मुलकात करता हूँ तब तक ले गुडबाई आपका दिन सुब हो जैहिंद